जय श्री राम दोस्तों, Shri Ram Institute of Competition का यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, पिछली क्लास में हम लोगों ने लॉर्ड एल्गिन सेकंड के बारे में बात कर ली थी, जिसका कथन था भारत को तलवार के बल पर जीता गया है और तलवार के बल पर ही अपने कब्जे में रखा जाएगा। तो इससे आगे की बात करने जा रहे हैं लॉर्ड कर्जन के बारे में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बोलता हूं सभी लोग फटाफट फटाफट से लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और मेरी वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचा दो। दोस्तों, तो बात करते हैं लॉर्ड कर्जन के बारे में। दोस्तों, 1899 से 1905 तक का लॉर्ड कर्जन का कार्यकाल रहा। बच्चों, लॉर्ड कर्जन Viceroy बनने से पहले चार बार भारत की यात्रा कर चुका था, भारत चार बार आ चुका था। 1899 से 1900 में अकाल और सूखा पड़ा भयंकर। जब अकाल और सूखा पड़ा भयंकर तो उसकी स्थिति के एनालिसिस के लिए इसने सर एंटनी मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग की स्थापना की थी। किसकी अध्यक्षता में? किसकी अध्यक्षता में? सर एंटनी मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग की स्थापना की थी बच्चों। 1901 में सर कॉलिन स्कॉट मॉनक्रिफ की अध्यक्षता में इसने एक सिंचाई आयोग का गठन भी किया था बच्चों। 1901 में सर कॉलिन स्कॉट मॉनक्रिफ की अध्यक्षता में किस चीज का गठन किया गया? इसके द्वारा सिंचाई आयोग का गठन किया गया बच्चों। 1902 में एंड्रयू फ्रेजर की अध्यक्षता में इसने एक Police आयोग का गठन किया बच्चों। किसका? Police आयोग का। लॉर्ड कर्जन ने टॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की और 1904 में इसने भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम भी पास किया। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 में किसके काल में पास हुआ? लॉर्ड कर्जन के काल में पास हुआ बच्चों। कर्जन द्वारा स्थापित कराए गए Police आयोग के तहत Police आयोग के तहत प्रांतीय Police और केंद्रीय Police विभाग की स्थापना की गई है बच्चों। कर्जन ने भारतीय सेना को दो कमांडों में बांटा। एक कमांड का नाम दिया गया उत्तरी कमांड और दूसरी कमांड का नाम दिया गया दक्षिणी कमांड बच्चों। इसने क्वेटा में सैनिक अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए एक कॉलेज की भी व्यवस्था की थी बच्चों। तो कर्जन बहुत सारे कार्य करा रहा है। अब की बार ये जो कार्य किया गया ये बहुत महत्वपूर्ण कार्य किया गया। भारत में पहली बार कर्जन के द्वारा ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा और उसकी मरम्मत की तरफ ध्यान दिया गया। समय के साथ साथ ऐतिहासिक इमारतें जर्जर हो जाती हैं, आंधी बारिश तूफान को जब वो झेलती हैं तो उनकी तो उनकी स्थिति में बहुत ज्यादा परिवर्तन आने लगता है, वो टूटने लगती हैं, खराब होने लगती हैं। इसने पहली बार इसने पहली बार ऐतिहासिक इमारतों की मरम्मत के ऊपर ध्यान दिया बच्चों। इसने प्राचीन स्मारक परीक्षण अधिनियम 1904 में गठित किया और भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की।
आप लोग इस चीज को बहुत अच्छे से ध्यान में रखना, भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना लॉर्ड कर्जन के काल में की गई, ये पूछे जाने वाले क्वेश्चंस में से एक है। इसी के काल में ही बच्चों कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल, इसी के काल में ही कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण कराया गया बच्चों। भारतीय RAILWAY के विकास में भी कर्जन ने काफी योगदान दिया। इसके टाइम में ही सबसे ज्यादा RAILWAY लाइन बनाई गई। हालांकि मैं आपको बता दूं कि भारतीय RAILWAY का जनक कहा जाता है लॉर्ड डलहौजी को, क्योंकि लॉर्ड डलहौजी के काल में ही भारत की रेल चली थी। सबसे पहली रेल मुंबई से थाने के बीच जो चलाई गई वो लॉर्ड डलहौजी के काल में चलाई गई, ठीक है ना बच्चों। तो भारत में RAILWAY का जनक जो कहा जाता है वो डलहौजी को कहा जाता है, लेकिन RAILWAY के विकास के क्षेत्र में इसके योगदान को नहीं भुलाया जा सकता, क्योंकि सबसे लंबी RAILWAY लाइन, सबसे बड़ी लंबाई वाली RAILWAY लाइन लॉर्ड कर्जन के काल में ही बनी। कर्जन के शासन काल में ही बच्चों Police आयोग की रिपोर्ट आई थी। Police आयोग की रिपोर्ट आई थी। इस रिपोर्ट के आधार पर ही Police कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि कर दी गई और Police कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि करने के बाद उनके वेतन को भी बढ़ा दिया गया। Police आयोग की रिपोर्ट के द्वारा जो analysis किया गया उसके आधार पर कर्मचारियों की संख्या बढ़ाई गई और वेतन में भी इंक्रीज किया गया बच्चों। लॉर्ड कर्जन का भीषण विरोधी कार्य था 1905 में बंगाल का विभाजन बच्चों, ये भारत विरोधी कार्य था। इसने बंगाल में, इसने भारत में, बंगाल में, हमारे देश में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को विघटित करने के लिए बंगाल को दो टुकड़ों में तोड़ने का डिसीजन लिया। ये इसका सबसे बड़ा भारत विरोधी कार्य था। ये भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को विघटित करना चाहता था, इसलिए इसने बंगाल को दो हिस्सों में तोड़ दिया, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल बच्चों। इसने राष्ट्रीय आंदोलन की को दबाने की नीयत से प्रशासनिक सुविधा के नाम पर, यह चाहता तो राष्ट्रीय आंदोलन को दबाना था, लेकिन इसने नाम दिया कि प्रशासनिक सुविधा के लिए इसने बंगाल को दो भागों में बांट दिया, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल। और पूर्वी बंगाल की जो राजधानी बना दी इसने, वो बना दी ढाका। वर्तमान में ढाका, वर्तमान में ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। उस समय बांग्लादेश भी भारत का एक अंग हुआ करता था। तो इसने, इसने पूर्वी बंगाल की राजधानी क्या बना दी, ढाका। और पश्चिमी बंगाल की राजधानी क्या बनाई गई, कलकत्ता। पूर्वी बंगाल की ढाका और पश्चिमी बंगाल की कलकत्ता। बच्चों वर्तमान में कलकत्ता को कोलकाता के नाम से जाना जाता है, ये हम सभी जानते हैं अच्छे से। बच्चों कोलकाता इसके द्वारा जो बंग भंग का बंग भंग किया गया, हमारे बंगाल को दो भागों में बांटा गया, उसका मुख्य कारण था, सबसे पहला कारण तो ये था कि ये भारतीय हिंदू और मुस्लिमों के बीच में फूट डालना चाहता था, मतभेद पैदा करना चाहता था, ठीक है। इसका उद्देश्य ये था कि हिंदू मुस्लिम जब आपस में लड़ेंगे तो वो आपस में इतना ज्यादा लड़ेंगे कि जो स्वतंत्रता आंदोलन है, जो राष्ट्रीय आंदोलन है, उस राष्ट्रीय आंदोलन से इन लोगों का ध्यान हट जाएगा और ये जातिगत और सांप्रदायिक रूप से आपस में लड़ लड़ कर इतना कमजोर हो जाएंगे कि हम लोग अंग्रेज शासन कर पाएंगे। इसी को आप लोगों को पता होगा, इसी, इसी विचारधारा को, इसी विचारधारा को फूट डालो और शासन करो की नीति का नाम से जाना जाता है बच्चों। कर्जन ने जो बंग भंग किया वो फूट डालो और शासन करो और राज करो की नीति का ही एक बड़ा उदाहरण माना जाता है बच्चों। ठीक है, यानी हिंदू और मुस्लिम को इस तरह से विघटित कर दो कि वो आपस में लड़ लड़ कर ही खत्म हो जाएं और उनका ध्यान राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्रता आंदोलन से भंग हो जाए। ठीक है बच्चों, अब मैं आपको एक बात और बता दूं, लाला लाजपत राय ने अपने एक भाषण में कर्जन के खिलाफ एक बहुत तीखी टिप्पणी करी। तीखी टिप्पणी ये थी, बंगाल भंग को लक्ष्य करके उन्होंने ये कहा कि भारत स्वराज्य चाहता था, भारत स्वराज्य चाहता था, भारत स्वतंत्रता चाहता था, भारत दोनों चीजें चाहता था, स्वराज्य और स्वतंत्रता, जबकि कर्जन इस बंधन के काल को बढ़ाना चाहता था। हम दृढ़ और स्वावलंबी बनना चाहते थे, हम दृढ़ और स्वावलंबी बनना चाहते थे और कर्जन चाहता था कि हम नम्र और अधिकृत बने रहें। हम हर दिन, हम हर दिन सरकार मांगते थे और कर्जन ने हमेशा ये कोशिश करी कि इन संस्थाओं को वो बदनाम कर दे और घड़ी की सुइयों को पीछे घुमा दे। ये महत्वपूर्ण टिप्पणी हमारे श्री लाला लाजपत राय ने अपने एक भाषण में की थी कि हमें स्वराज चाहिए, लेकिन ये हमें दृढ़ और स्वावलंबी नहीं बनने दे रहा। ठीक है ना बच्चों, हम हर सरकार मांगते हैं। तो ये महत्वपूर्ण टिप्पणी हमारे लाला लाजपत राय जी ने की थी कर्जन के खिलाफ। चलिए बच्चों, अब कर्जन के बाद जो शासनकाल आता है वो आता है लॉर्ड मिंटो सेकंड का। बच्चों 1905 से 1910 तक का कार्यकाल लॉर्ड मिंटो सेकंड का रहता है। इनके काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना है 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना। बच्चों मुस्लिम लीग की स्थापना सलीमुल्लाह और आगा खान ने ढाका में की थी। ठीक है ना, सलीमुल्लाह और आगा खान ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना करते हैं बच्चों। 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है। जो कांग्रेस का विभाजन हो जाता है तो कांग्रेस का विभाजन होने के बाद कांग्रेस दो टुकड़ों में टूट जाती है, एक नरम दल और एक गरम दल। गरम दल के मुख्य नेता थे लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल। तो लाल बाल पाल गरम दल के मुख्य नेता थे, जबकि गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले और सुरेंद्र नाथ बनर्जी जैसे नेता नरम दल के थे। मैं यहाँ पर आपको एक बात और बता दूँ कि गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु माना करते थे बेटा। तो गरम दल और नरम दल के नेताओं के बीच में स्वदेशी आंदोलन को चलाने के मुद्दे पर भारी विरोध हुआ, जिसके कारण इनकी आपस में फूट पड़ी और कांग्रेस दो हिस्सों में विभाजित हो गई। नरम दल के नेता बहुत शांति के साथ, बहुत ईमानदारी के साथ, बहुत शांति तरीके से अपना शासन पाना चाहते थे, अपना आंदोलन चलाना चाहते थे, जबकि गरम दल के नेताओं को यह लगता था कि आजादी या स्वतंत्रता शांति के साथ प्यार से नहीं मिलेगी, हमें उग्रवादी आंदोलन करने पड़े होंगे पड़ेंगे, हमें अपने आंदोलन को बहुत तीव्रता गति देनी पड़ेगी और हर तरह का बलिदान देना होगा। तो ये वैचारिक मतभेद था, लेकिन दोनों का उद्देश्य, दोनों का लक्ष्य एक था, भारत की आजादी, भारत की स्वतंत्रता। तो 1907 में जो सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हुआ वो इसी के काल में हुआ बच्चों। 1907 में ही अंग्रेज और रूसी प्रतिमंडलों की बैठक, रूसी अंग्रेज और रूसी प्रतिनिधि मंडलों की बैठक इसी मिंटो के काल में हुई। ठीक है बच्चों, मार्ले मिंटो सुधार 1909 में आए। इसी के काल में मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 में आया और बच्चों इन इन सुधारों के तहत मुस्लिमों के लिए एक अलग निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई। मेरे बच्चों, मार्ले मिंटो द्वितीय के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना यही मानी जाती है, मार्ले मिंटो सुधार 1909, जिसके अंदर मुस्लिमों के लिए एक अलग निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई। मिंटो द्वितीय के कार्यकाल के दौरान जो सबसे महत्वपूर्ण घटना हुई वो ही खुदीराम बोस को फांसी और तिलक को छह साल का कारावास। मैं आपको यहां पर बता दूँ, हमारे बाल गंगाधर तिलक जी को छह साल के लिए बर्मा की मांडले जेल में कैद करने का आदेश या कारावास दे दिया गया। अब लॉर्ड मिंटो के बाद जो हमारा अगला कार्यकाल आता है वो आता है लॉर्ड हार्डिंग सेकंड का। बच्चों, ये भी बहुत महत्वपूर्ण घटनाओं से भरा हुआ काल है लॉर्ड हार्डिंग सेकंड का। आइए बात करते हैं लॉर्ड हार्डिंग सेकंड की। बच्चों, लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के काल में ही ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम 12 दिसंबर 1911 को भारत आते हैं। इनके स्वागत के लिए दिल्ली में एक भव्य दरबार लगाया जाता है बच्चों, बहुत बड़ा दरबार लगाया जाता है। और दिल्ली दरबार में ही जॉर्ज पंचम बंगाल विभाजन, वो बंगाल विभाजन जो 1905 में लॉर्ड कर्जन के काल में हुआ था, ठीक है, उस विभाजन को रद्द करने की घोषणा करते हैं ब्रिटेन के महाराज जॉर्ज पंचम। दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन रद्द करने की घोषणा कर देते हैं।
इसी के साथ एक और महत्वपूर्ण घोषणा की जाती है 1911 में कि अब भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफर कर दी जाएगी। ये घोषणा 1911 में हुई और भारत की राजधानी कलकत्ता या पश्चिमी बंगाल से, पश्चिमी बंगाल से दिल्ली भारत आ जाएगी। कब आएगी? 1912 में। घोषणा होगी 1911 में और वापस आएगी 1912 में। ठीक है, दिल्ली दरबार में जॉर्ज पंचम ने 1911 में यह घोषणा कर दी कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली आ जाएगी और 1912 में दिल्ली भारत की राजधानी बन जाती है बच्चों। ठीक है, 23 दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग सेकंड पर दिल्ली पर एक, दिल्ली में एक क्रांतिकारी बम फेंक देते हैं बच्चों। ठीक है, 28 जुलाई 1914 को, 28 जुलाई 1914 को इन्हीं के काल में विश्व युद्ध शुरू हो जाता है, पहला विश्व युद्ध शुरू हो जाता है बच्चों। गणेश शंकर विद्यार्थी प्रताप का प्रकाशन इसी काल में करते हैं। इसी के समय में बॉम्बे क्रॉनिकल, जो कि फिरोज शाह मेहता ने जिसका प्रकाशन किया था, वो प्रकाशित होने लगती है। बच्चों 1916 में लॉर्ड हार्डिंग को बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू का कुलाधिपति नियुक्त कर दिया जाता है। और अब इसके बाद लॉर्ड हार्डिंग के बाद बात आती है लॉर्ड चेम्सफोर्ड की, जिनका शासन भी बहुत महत्वपूर्ण घटनाओं से भरा हुआ है बच्चों। अब हम बात करेंगे लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल की, जिनका कार्यकाल होता है 1916 से 1921। बच्चों लॉर्ड चेम्सफोर्ड के काल में सबसे महत्वपूर्ण घटना होती है कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन। इस अधिवेशन की सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि जो 1907 में कांग्रेस के नरम दल और गरम दल टूटे थे, वो दोबारा से यहां पर एक हो जाते हैं, दोनों एकजुट हो जाते हैं। इसी अधिवेशन में, कौन से में, 1916 के लखनऊ अधिवेशन में ही कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में मेरे भाइयों समझौता हो जाता है। तो ये दोनों कार्य बहुत महत्वपूर्ण हुए, क्योंकि अब भारत के वो बिखरे हुए लोग भी संगठित हो गए जो वैचारिक मतभेद के कारण अलग हुए हैं, लेकिन लक्ष्य सबका एक ही है, आजादी और सिर्फ आजादी। तो बच्चों 1916 के लखनऊ अधिवेशन में क्या हुआ, कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हो गया और दोबारा से कांग्रेस और कांग्रेस के नरम दल और गरम दल फिर से एकजुट हो गए। बच्चों पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में इन्हीं के काल में हुई। ठीक है, पूना में मसला किनके काल में, चेम्सफोर्ड के काल में। अभी मैंने जितनी भी घटना बताई है 1916 से लेकर अब तक की, किसके काल की, चेम्सफोर्ड के काल की बताई है। ठीक है बच्चों, शिक्षा में सैडलर आयोग, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, शिक्षा के लिए, शिक्षा के लिए लॉर्ड मैकाले लॉर्ड मैकाले का 1935 का अधिनियम बहुत महत्वपूर्ण है। हंटर आयोग शिक्षा के लिए वो बहुत महत्वपूर्ण है। सैडलर आयोग जो 1917 में आया वो बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। और वुड डिस्पैच अठारह में, ठीक है, जिसे चार्ल्स वुड का प्रेषण भी कहा जाता है, वो बहुत महत्वपूर्ण है। तो शिक्षा के ऊपर सैडलर आयोग उन्नीस सौ, 1917 में लॉर्ड चेम्सफोर्ड के काल में आता है। इसी के काल में रॉलेट एक्ट 1919 में पास होता है बच्चों। रॉलेट एक्ट को काला कानून की संज्ञा दी जाती है। रॉलेट एक्ट का एक ही नारा है, नो अपील नो वकील नो दलील। और इसके खिलाफ पूरे भारत के अंदर जगह जगह जनसभाएं होने लगती हैं। पूरे भारत के अंदर रॉलेट एक्ट का काला कानून के नाम से विरोध होने लगता है मेरे भाइयों, तगड़ा विरोध होने लगता है। और जिसका परिणाम निकलता है 13 अप्रैल 1919 की जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना। होता यह, होता यह कि भारत के, भारत के नागरिक, भारत के स्वतंत्रता सेनानी पंजाब में अमृतसर में जलियांवाला बाग में एकत्रित होकर, एकत्रित होकर सतपाल जी और किचलू जी के विरोध का, अ, गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए एकजुट होते हैं। और वहां पर, वहां पर जनरल डायर आकर बिना किसी, बिना किसी सूचना दिए हुए अचानक से गोलियां चलवा देता है, जिसमें सैकड़ों भारतीय मारे जाते हैं। ये घटना भारतीय इतिहास के स्वतंत्रता संग्राम में सबसे महत्वपूर्ण घटना सिद्ध होती है बच्चों। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड जैसा काला दिन भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन ने देखा, जहां पर असंख्य भारतीयों की मृत्यु हुई। ठीक है बच्चों, तो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। तीसरा आंग्ल अफगान युद्ध भी इन्हीं के काल में हुआ। खिलाफत आंदोलन किसने चलाया? अली बंधुओं ने चलाया। खिलाफत आंदोलन 1920 से 1921 तक इन्हीं के काल में चलता है बच्चों। गांधी जी सत्याग्रह आंदोलन चलाते हैं, असहयोग आंदोलन चलाते हैं, जो 1920 से 1922 तक चला। किसके काल में चला? इसी के काल में चला। ठीक है, असहयोग आंदोलन के दौरान भारत में विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार होता है, शराबों की, शराबों की बोतलों को तोड़ दिया जाता है, विदेशी कपड़ों की होली चला दी जाती है, भारतीय लोग अंग्रेजी वस्तुओं का बहिष्कार कर देते हैं, भारतीय लोग अंग्रेजी नौकरियों को छोड़ देते हैं, भारतीय नेता जो शिक्षा से जुड़े हुए हैं वो अंग्रेजी स्कूलों से छात्रों को निकलने की सिफारिश करते हैं। और भारत के अंदर Jamia Millia Islamia, Aligarh Muslim university, Banaras Hindu university जैसे महत्वपूर्ण संस्थानों की स्थापना होती है या उनको आगे बढ़ने का मौका मिलता है बच्चों। और अब इसके बाद बात आती है लॉर्ड रीडिंग की। लॉर्ड रीडिंग का कार्यकाल है 1921 से 1926 तक बच्चों।
अभी जो महात्मा गांधी का आंदोलन चल रहा है, असहयोग आंदोलन बेटा, उस आंदोलन में उस आंदोलन में लॉर्ड रीडिंग के काल में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में स्थित एक जगह है जिसका नाम है चौरी चौरा। 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा के अंदर भीड़ क्रुद्ध हो जाती है और भीड़ क्रुद्ध होने के बाद एक थाने में आग लगा देती है, जिससे कई सारे अंग्रेज पुलिसकर्मी जलकर मर जाते हैं। और महात्मा गांधी इस गुस्से में कि मेरे अहिंसात्मक आंदोलन के अंदर हिंसा आ गई है, महात्मा गांधी उस आंदोलन को वापस ले लेते हैं। ठीक है, तो चौरी चौरा हत्याकांड के कारण ही महात्मा गांधी ने अपना आंदोलन वापस ले लिया, असहयोग आंदोलन वापस ले लिया बच्चों। ठीक है, 1921 में मोपला विद्रोह होता है। मोपला मैं आपको बता दूं, केरल के तटवर्ती इलाकों के जो किसान होते हैं उन्होंने मोपला विद्रोह किया था। यह दक्षिणी पश्चिमी समुद्र तट पे हुआ था बच्चों। इसी के काल में ही 1922 में विश्व भारती विश्वविद्यालय, जिस जो किससे संबंधित था, श्री रविन्द्रनाथ टैगोर जी से संबंधित है। 1922 में विश्व भारती विश्वविद्यालय किसने स्थापित कराया? इसी के काल में स्थापित हुआ रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। प्रिंस ऑफ वेल्स नवंबर 1921 में भारत की यात्रा पर आते हैं बच्चों, और इनके विरोध में भारतीय क्रांतिकारी, भारतीय स्वतंत्रता सैनिक पूरे सेनानी पूरे भारत में हड़ताल का आयोजन करते हैं मेरे बच्चों। 1923 में चितरंजन दास, मैं आपको बता दूं, चितरंजन दास को महात्मा गांधी ने देशबंधु की उपाधि दी थी। महात्मा गांधी को चितरंजन महात्मा गांधी ने चितरंजन दास जी को देशबंधु की उपाधि दी थी। वैसे इन्हें सी आर दास के नाम से जाना जाता था, चितरंजन दास। तो 1923 में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने कांग्रेस के अंतर्गत ही एक पार्टी गठित करी, जिस पार्टी का नाम था स्वराज्य पार्टी। ये रीडिंग के काल की ही बात चल रही है। 1923 के चुनावों में इस पार्टी को, स्वराज्य पार्टी को मध्य प्रांत में और बंगाल में पूर्ण बहुमत मिलता है बच्चों। अभी तक अभी तक जो सिविल सेवा थी आप लोगों से बता दी थी कि पहले वो इंग्लैंड में ही आयोजित की जाती थी। 1922 से भारतीय सिविल सेवा इंग्लैंड में, उसी के साथ भारत के इलाहाबाद में भी दोनों जगह एक साथ आयोजित कराई जाने लगी भारतीय सिविल सेवा। 1922 से इलाहाबाद और इंग्लैंड दोनों जगह एक साथ आयोजित कराई जाने लगी। ठीक है बच्चों, रीडिंग के काल में ही 1923 से 1925 तक कलकत्ता, अलीगढ़, मुल्तान, दिल्ली, अमृतसर, इन स्थानों पर भीषण सांप्रदायिक दंगे फैल जाते हैं बच्चों। हिंदू मुसलमानों के बीच में भयंकर दंगे होते हैं। लगभग पूरा का पूरा जो जो स्थिति है वो खराब होती चली जाती है। कलकत्ता, अलीगढ़, मुल्तान, दिल्ली, अमृतसर भीषण सांप्रदायिक सांप्रदायिक दंगों के चपेट में आ जाते हैं। 1925 में जो बहुत महत्वपूर्ण आर्य समाजी नेता हैं, जन, जिनका नाम है स्वामी श्रद्धानंद, इनकी हत्या इसी के काल में हो जाती है बच्चों। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन 26 दिसंबर 1925 को इसी के काल में होता है बच्चों। और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के गठन कौन करता है? एम एन राय। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया? एम एन राय के द्वारा किया गया। बात किसके कार्यकाल की चल रही है? लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल की चल रही है। एक एक महत्वपूर्ण तथ्य आप लोगों को इन वायसरायों के काल का बताया जा रहा है, फालतू की चीजें नहीं बताई जा रही हैं। हर वो चीज जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के महत्व से बहुत महत्वपूर्ण है वो सब चीजें आपको बताई जा रही हैं। आप इन वीडियो के नोट्स बना लीजिए, इनको रिटर्न में ले लीजिए, बहुत अच्छे से आप लोगों को ये चीजें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि स्वतंत्रता आंदोलन की सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं का काल ही ये है। चलिए बच्चों, तो इस प्रकार से हमारे लॉर्ड रीडिंग भी समाप्त होते हैं और अब हम अगली वीडियो में आपके सामने अगले Viceroy की बात लेकर आएंगे। तो आज के लिए इतना ही काफी है। जय श्री राम, जय हिंद। मिलते हैं हम बहुत जल्दी दोस्तों।